प्रभु यीशु को प्रेम करना और अपने पड़ोसियों को अपने समान प्रेम करना ही प्रभु यीशु का जुआ है। ख्रिस्त में प्यारे दोस्तों, यदि हमने किसान को हल जोतते हुए देखा होगा तो यह देखा होगा कि वह किस प्रकार जुआ का प्रयोग बैलों को बांध करके हल जोतने में करता है और वह जुआ को इस प्रकार से प्रयोग करता है कि वह जो भार पड़ने वाला है दोनों बैलों पर समान तरीके से पड़े। ख्रिस्त में प्यारे दोस्तों, आज के Susamachar में प्रभु यीशु हमसे कहते हैं कि तुम मेरा जुआ लेकर के इसे ग्रहण करो और मुझसे सीखो। प्रभु यीशु का जुआ क्या है? प्रभु यीशु का जुआ प्रेम का पथ है। प्रभु यीशु को प्रेम करना और अपने पड़ोसियों को अपने समान प्रेम करना ही प्रभु यीशु का जुआ है। और प्रभु यीशु हमसे कहते हैं कि मेरा यह जो जुआ है, प्रेम के राह पर चलने का जो जुआ है, वह सरल है, आसान है, इसीलिए तुम इसे ग्रहण करो। यदि प्रभु यीशु का जुआ प्रेम के राहों पर चलना है तो हमारा जुआ क्या है? हमारा जुआ जो हमारे जीवन में जो दुख तकलीफ आते हैं, जो चिंताएं आती हैं, चिंताएं हमारे परिवार को लेकर के, हमारे बाल बच्चों के भविष्य को लेकर के, उनकी पढ़ाई को लेकर के, हमारे कामों को लेकर के, या हमारे जो काम भविष्य में हम करने वाले हैं उसे लेकर के, हमारी चिंताओं को लेकर के, यही सब हमारी जुआ है। और ये सब जो जुआ है, जो चिंताएं हैं, जो दुख तकलीफ़ें हैं, वह हमारे ऊपर एक बोझ सा बन जाता है, जिसे हम धारण करके हमारा जो जीवन है, जो शांति का जीवन होना चाहिए, उसे हम अशांति में व्यतीत करते हैं, दुख में व्यतीत करते हैं। और प्रभु यीशु हमारी इस परिस्थिति को देख करके आज के Susamachar में हमसे यह कह रहे हैं कि थके मांदे बोझ से दबे हुए लोगों, तुम सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। ख्रिस्त में प्यारे दोस्तों, यदि हम प्रभु के जुए को ग्रहण करेंगे, प्रभु के पास आ करके, तो प्रभु यीशु हमें हमारे यह जो प्रतिदिन का जुआ है, जिसे हम धारण करके हम बोझ से दब जाते हैं, जब हम प्रभु के पास आएंगे तो प्रभु हमें सर्वप्रथम हमारे बोझों से हमें हल्का करेगा, हमें विश्राम प्रदान करेगा। और दूसरी बात है, प्रभु यह भी कहते हैं कि मैं तुम्हें शांति प्रदान करूंगा, आत्मा की शांति प्रदान करूंगा। इसलिए ख्रिस्त में प्यारे दोस्तों, आइए प्रभु यीशु का आज के Susamachar के माध्यम से यह निमंत्रण है कि हम हमारे जो जुआ है उसे धारण करते हुए हम प्रभु के पास आएं और प्रभु का यह जो प्रेम का जुआ है उसे हम धारण करना सीखें। यदि हम प्रभु यीशु का जो जुआ है प्रेम के पथ पर चलना उसे हम हमारे जीवन में ग्रहण करते हैं तो प्रभु यीशु ना केवल वह इस जुए को धारण करके हमें स्वयं चलना होगा, बल्कि प्रभु यीशु भी जिस प्रकार दो बैलों को किसान जुए से बांध करके हल जोतता है, वह आसानी से हल को खींचते हैं, उसी प्रकार प्रभु यीशु हमारे साथ में हमारे जुए को धारण करके जीवन के पथ पर चलेगा और वह यीशु हमें आत्मा की शांति और विश्राम प्रदान करेगा। इसलिए आइए हम प्रभु यीशु का यह निमंत्रण को आज ग्रहण करें। आमीन।